नमस्कार भारत, आज मेरा वीडियो बहुत दिनों बाद है। अंजना मैम वाला जो वीडियो मैंने अपलोड किया था वो बहुत दिनों से अपलोडेड था, उसका काम नहीं पूरा हो पा रहा था, वो किया। लेकिन आज मैं बहुत दिनों बाद वीडियो बना पा रही हूँ क्योंकि थोड़ा बिजी बिजी ज़्यादा बोल दिया था तो शायद यूनिवर्स ने बिजी कर दिया। तो आप कितने भी बिजी हो ये ना बोलें, हमेशा बोलें कि मैं फ्री हूँ, मुझे समय की स्वतंत्रता है, चाहे आप कितने ही बिजी हो। यस फ्रेंड्स, और शायद यही कारण है कि मैं कुछ ज़्यादा ही बिजी हो गई थी। खैर चलिए आज का वीडियो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज Gratitude. Gratitude, धन्यवाद, शुक्रिया, ये इतना पावरफुल क्यों है, क्यों Gratitude देना चाहिए, Gratitude कितने तरीके का होता है, हम Gratitude के लिए क्या-क्या कर सकते हैं और किसको दे सकते हैं। तो देखिए Gratitude के कई तरीके हैं, लेकिन मुख्य रूप से आप बोल करके और लिख करके देते हैं। बोलना Gratitude का एक साधारण सा तरीका है, सबसे सरल तरीका है। जब आप सुबह सो करके उठें तो उस ईश्वर या परमात्मा या ब्रह्मांड को उठते ही, जगते हुए जब आप जागते हैं सुबह, तो धन्यवाद दें कि आज का दिन आपको मिला, आपकी सांसें चल रही हैं। फील करते हुए पूरे फीलिंग्स के साथ में बोलें कि ईश्वर मेरी सांसें चल रही हैं, आज का दिन मिला, इसके लिए धन्यवाद, और मेरा दिन बहुत ही मैजिकल मिरेकुलस जाने वाला है, ये फील कीजिए। इसके साथ ही आप अपने माता-पिता, आपके पास जो चीजें हैं, आप अपने लिए धन्यवाद, आपकी आंखों, सब चीजों के लिए जो शरीर के अंग हैं पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं, नहीं भी हैं तो भी कहिए कि सभी स्वस्थ हैं, इसके लिए शुक्रिया ईश्वर, धन्यवाद। और जो जो चीजें हैं आपके वो मन में बोल सकते हैं। इसके साथ ही एक Gratitude डायरी बना लीजिए जिसे आप अपने पास ही रखें। सुबह उठ करके एटलीस्ट 10 चीजों को शुक्रिया अवश्य लिखें और हर दिन बदल बदल करके लिखें। आ, ये ऐसा लिखने से क्या होता है, क्लियर मैसेज यूनिवर्स को होता है कि आप इसके लिए धन्यवाद दे रहे हैं, तो आपके subconsciousmind को इसके साथ ही यूनिवर्स को ये मैसेज जाता है कि आप धन्यवाद दे रहे हैं और धन्यवाद के अवसर आते हैं। सुबह उठ करके बहुत ही खुश अवस्था में जब आप इस तरीके से लिखते हैं और साथ ही रात में जब सोने जाएं तब भी यही प्रक्रिया दोहराएं। सोते जाते समय भी दिन भर की चीजों के लिए शुक्रिया बोलें, जो जो अच्छा हुआ उसके लिए शुक्रिया बोलें, खराब चीजों को हटा दीजिए। इसके साथ ही डायरी में लिखना शुरू कीजिए। डायरी में भी रात में लिख सकते हैं आप, दोनों समय लिखें और अच्छा है, बहुत अच्छा है, क्योंकि जितना ही धन्यवाद के मोड में रहेंगे उतना ही अच्छा है। लेकिन हाँ, अगर नहीं लिख पाते हैं तो एक समय अवश्य लिखें। लेकिन यह भी बताऊं, जैसे मेरे में क्वेश्चन भी आया था कि यदि आपका छूट जाता है किसी दिन जर्नलिंग, कोशिश करें, जैसे हम खाना भी नहीं छोड़ पाते हैं, सांसें भी लेते हैं, होना चाहिए रोज, लेकिन अगर छूट जाता है डोंट फील गिल्टी, क्योंकि गिल्टी फील करके जरूर आप अपने लिए गलत चीजें उत्पन्न कर रहे हैं, क्योंकि ऐसी कोई गलती नहीं है। आप बोलते हुए तो दे ही सकते हैं, लिखने में यदि भूल जाते हैं तो बोलते हुए दें। और साथ ही कभी भी ऐसा हो तो भी आप गिल्टी महसूस ना करें कि आपने धन्यवाद नहीं दिया है। ऐसा करके अपने आप में लैकिंग और अपने को अपराध बोध से ग्रस्त कर लेते हैं, तो अपने को माफ करना है और जब ध्यान आ जाए तब से ही शुरू कर दीजिए, कंटिन्यू कीजिए। हाँ, कोशिश कीजिए कि अगर रेगुलर हो तो बहुत अच्छा है, कोई 11 दिनों का 21 दिनों का नियम बना लीजिए, लेकिन फिर भी मैंने कहा छूट जाता है तो कोई बात नहीं है, और जब ध्यान आए तब थैंक यू बोलिए। थैंक यू, शुक्रिया, शुक्राना, ये सब इतने पावरफुल पॉजिटिव वर्ड्स हैं, इनकी ऊर्जा बेहद उच्च कोटि की है। और जब आप ये शब्द बोलते हैं तो क्या होता है, आपके ब्रेन में सेरोटोनिन उत्पन्न होता है और यूनिवर्स को ये मैसेज जाता है कि ये धन्यवाद दे रहा है, जो दे रहे हो वही तो लौट के आना है, फिर क्या है। ऐसे ऐसे अवसर आने लगते हैं आपके जीवन में कि आपके सब काम बनने लगते हैं। इसलिए धन्यवाद बहुत ही पावरफुल है। शुक्राना, शुक्राना, शाह से शंकर, का से कृष्ण, रा से राम, तीनों शब्द समाहित हैं इसमें। दुनिया के किसी भी देश में, किसी भी धर्म में शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू का बेहद महत्व है। इसलिए हमेशा ग्रेटफुल मोड में रहें। इसके साथ ही gratitude जताने के दो तरीकों के अतिरिक्त आप gratitude पत्थर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो बनाया है, मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगी, देख लीजिएगा। gratitude पत्थर रखें अपने पास, जब ध्यान आए उसको थैंक यू बोलें। सच में उस एनर्जी से बहुत काम होते हैं। इसके साथ ही आप gratitude जार भी बना सकते हैं। जार क्या होता है, एक बॉक्स, एक डिब्बा बना लीजिए, जार टाइप जो होते हैं, और उसमें डेली जो आपकी अच्छी चीजें हुई उनकी चिट डालते जाइए। उससे क्या होगा, उससे भी एक मैसेज होगा कि मेरे साथ ये अच्छा हुआ है। आपके सबकॉन्शियस को एक अच्छा मैसेज जाएगा और सच में देखो आपके अवसर आते हैं कि नहीं आते हैं। और जो चाहते हो, जो हो गया अच्छा उसके लिए धन्यवाद, और जो आगे होना चाहिए आपके जीवन में उसके लिए एडवांस में धन्यवाद। यस फ्रेंड्स, इस तरीके से आप धन्यवाद दे सकते हैं। इसके साथ ही और क्या, जब जहां हूं, जिसके साथ हूं, जो आपके लिए अच्छा कर रहा है, थैंक यू को अपनी आदत में समाहित कर लीजिए। Gratitude आपका मतलब एक आपकी आदत हो जाना चाहिए। जहां हो, जिसके साथ हो, किसी ने भी आपको अच्छा काम किया उनके लिए धन्यवाद दें, चाहे वो आपके घर के हों, आपके भाई बहन हो, आपके माता पिता हो, आपके सगे संबंधी हो, आपके कलीग्स हो, आपके बॉस हो, कोई भी हो, आपके साथ जो हो, आपके बच्चे हों, आपके बड़े हों, जो भी हैं, उनको थैंक यू बोलिए। थैंक यू की vibration जीवन में लौट के आएगी ही, ये बिल्कुल नियम है, सत्य नियम है, अटल नियम है। और अब लास्ट में एक बारी gratitude walk की। gratitude walk बहुत इंपॉर्टेंट है। gratitude walk में क्या होता है, जब आप मूवमेंट में होते हैं तो आपकी सेल मूवमेंट में होती है, एक एक सेल मूवमेंट में होती है, और जब सेल मूवमेंट में होती है तो धन्यवाद और भी पावरफुल हो जाता है, क्योंकि आप ऊर्जा हैं। ऊर्जा का नियम क्या है, वो मूवमेंट में होती है। तो जैसे मूवमेंट में आते हैं तो gratitude walk से आपके जीवन में और भी ज्यादा चीजें आने लगती हैं। तो यस फ्रेंड्स, आपको समझ आ गया होगा कि gratitude कितना पावरफुल है। तो आपको तो आपको gratitude को अपनी आदत में शामिल कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, gratitude लिखकर, बोलकर, जार के रूप में, gratitude पत्थर के रूप में, gratitude walk के रूप में किया जा सकता है। और यस फ्रेंड्स, आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद, शुक्रिया, Thank you कि आप मेरे वीडियो पर लास्ट तक बने हुए हैं। Thank you, thank you, thank you so much. नमस्कार भारत, धन्यवाद।